कि उनका एक merit non merit वाला इशो था हमने कह दिया है कि जेतने लोग qualified हैं चाहे merit में हैं या merit में नहीं हैं वो सब लोग qualified हैं होता तो तब है जब नियुक्ति का विग्यापन निकलता है वो जो पात्र होते हैं वो उसमें application डालते हैं फेर वहां merit list बनता है फिर merit list के अधार पर बाहर होते हैं और जो STT 19 में पास किये हैं उनको साथ में चरण में हम लोग सीगर मौका देने जा रहे हैं नमश्कार आप देख रहें NBC24 मैं हो आपके साथ मांसी अभी मेरे साथ यहां पर मौजूद है बिहार के सिक्षा मंतरी बिजय कुमार चौधरी आज हम उनसे बात करेंगे और बिहार के सिक्षा विवस्ता और STT के मुद्धों पर उनसे चर्चा करेंगे सर सबसे पहले तो आपका हमारे चैनल में बहुत-बहुत स्वागत है सर आप हमें ये बताए कि बिहार के सिक्षा विवस्ता इतनी कमजूर क्यों है आपकी क्या कुछ विवस्ता है यहां पर लेके आपको किस ने कह दिया कि बिहार के सिक्षा विवस्था कमजोर है अक्सर कहां आता है अक्सर तो कहीं नहीं आता है बिहार के सिक्षा विवस्था बिलकुल कमजोर नहीं है और कम से कम आप अगर बिहार से हैं तो इस मानसिक्ता को तो बदलना सबसे पहले आपको चहिए बिहा सुधार के चातर अवल आते हैं यहां कमजोड है इसलिए और हम लोग सिक्षा विवस्था को और चुस्त दुरुस्त कर रहे हैं जो सुधार की अवस्चक्ता है वो कर रहे हैं इसलिए आने वाले दिनों में और अच्छी होगी विवस्था सबसे बड़ा मुद्दा भी यह है फिलहाल की STET के बहुत सारे लोग जो आए दिन सरक पर उतर रहे हैं अंदोलन कर रहे हैं कोट तक जा रहे हैं यह कह रहे हैं कि उनको नौकरिया नहीं मिल रही है देखिये उन लोगों को जो तो सडक पर कभी उतरे थे और अब तो वो सरकार के विवस्था से संतुष्ट होके घर पर बैठे हुए हैं तो फिर आप उनको सडक पर उतरने की बात याद क्यों दिला रहे हैं वो तो सारी चीजों को समझ गया हैं कि उनका एक merit, non-merit वाला इस हो था हमने कह दिया है कि जितने लोग qualified हैं चाहे merit में हैं या merit में नहीं हैं वो सब लोग qualified हैं सारे लोग qualified हैं सब को नौकरिया मिलेंगी सर्थ अब पहले TET का मतलब समझती हैं, TET का मतलब होता है पात्रता परिक्छा, मतलब वो नियुक्ति के पात्र हो सकते हैं, Elisability Test है, जो वो Elisable होंगे, कोई किसी के लिए Elisable है, मतलब उसको हो गया, होता तो तब है जब नियुक्ति का विज्यापन निकलता है, वो जो पात्र होते हैं, वो उसमें एप्लिकेशन डालते हैं, फिर वहां Merit List बनता है, फिर Merit List के अधार पर बहाली होती है, और वो होने जा रही है, होगी अभी छटमा चरन चल रहा है, और जो STT UNICE में पास किये हैं, उनको साथ में चरन में हम लोग सीघर मोका देने जा रहे हैं, बहुत बहुत धन्यवाद, देखा आपने, इन्होंने बोला कि साथ में चरन का जब पड़िक्चा होगा तो उनकी बहाली निकलेगी, तो उनमें उनको मोका दिया जाएगा, इसी तरह की फोटो बरे खब के साथ, देखते हैं, NBC24